श्री गुरु ग्रंथ साहब। गौड़ी महला पंजवा, संत की धूरी मिटे अघ कोट, संत प्रसादी जन्म मरण ते छोट। संत का दरसो पूर्ण इस्नानु, संत कृपा ते जपिए नामू। संत के संगी मिटे अहंकारू, दृष्टि आवे सब एक अंकारू। गुरु संत के चरणों की धूली मस्तक पर लगाने से करोड़ों पाप दूर हो जाते हैं। गुरु संत की कृपा से जन्म मरण से मुक्ति मिल जाती है। हे भाई, गुरु संत का दर्शन ही पूर्ण तीर्थ स्नान है। गुरु संत की कृपा से परमात्मा का नाम जपा जा सकता है। संत के संगी मिटिया अहंकारो, दृष्टि आवे सब एकमकारो। है भाई, गुरु संत की संगति से रहने से अहंकार दूर हो जाता है और फिर सर्वत्र एक परमात्मा ही दृष्टि गोचर होता है। संत सुप्रसन्न आए वसी पचा, अमृतो नामो रिद्धि लय संचा। कहूँ नानक जाका पूरा करम, तिसु पेटे साधु के चरण। जिस मनुष्य पर गुरु संत कृपालु हो जाए, काम आदि के पांचों दूत उसके वश में आ जाते हैं। वह मनुष्य आत्मिक जीवन देने वाला हरि नाम अपने हृदय में एकत्रित कर लेता है। लेकिन हे नानक, कहे उस मनुष्य को ही गुरु के चरण मिलते हैं जिनकी किस्मत अच्छी। कहूँ नानक जाका पूरा करम, तिसु पेटे साधु के चरण। कौड़ी महला पंजवा, हरि गुण जपत कमलो पर गासे, हरि सिमरत त्रास सब नासे। सामति पूरी जितु हरि गुण गावे, वड्डे पड़ भागी साधु संगे पावे। साध संगी पाइए निधि नामा, साध संगी पूर्ण सभी कामा। हे भाई, हरि के गुण गाते हुए हृदय कमल खिल पड़ता है। हरि गुण जपत कमलों पर गासे। हरि का नाम स्मरण करते हुए हर एक का डर दूर हो जाता है। हरि सिमरत त्रास सब नासे। हे भाई, वही बुद्धि दोष रहित समझो जिसके प्रभाव से मनुष्य हरि के गुण गाता है। सामति पूरी जितु हरि गुण गावे।
पर ये अकल उस मनुष्य के भीतर पैदा होती है जो सौभाग्यवश गुरु की संगति प्राप्त कर लेता है। गुरु की संगति में रहने से हरि का नाम खजाना मिल जाता है और गुरु की संगति में रहने से सारे काम पूरे हो जाते हैं। साध संगी पाइए निधि नामा, साध संगी पूर्ण सभी काम। हरि की भक्ति जन्मो परवानो, गुरु कृपा ते नामो बखानो, कहूँ नानक सो जनु परवानो, जाके हृदय वसे भगवान। हरि की भक्ति करने से मनुष्य जन्म सफल हो जाता है। हरि की भक्ति जन्मो परवानो, लेकिन परमात्मा की भक्ति, हरि की भक्ति, हरि का नाम उच्चारण गुरु की कृपा से ही मिलता है। गुर कृपा ते नामो बखानो। हे नानक, कह केवल वह मनुष्य परमात्मा के दरबार में स्वीकृत होता है जिसके हृदय में सदा हरि का नाम बसता है। गौड़ी महला पंजवा। एक सौ सिय जाका मनुराता, विसरी तिसे पराई ताता, बिन गोबिंद न दिसे कोई, करन करावन करता सोई। मन ही कमावे मुखी हरी हरी बोले, सो जनो इत उत कति न डोले। गुरु की कृपा से जिस मनुष्य का मन एक हरि के साथ ही रंगा रहता है, वह दूसरों से ईर्ष्या करना भूल जाता है। एक मुँह सिय जाका मनुराता, विसरी तिसे पराई ताता, बिनु गोबिंद न दिसे कोई, करन करावन करता सोई। जिस पर गुरु की कृपा होती है उसे गोविंद श्री कृष्ण के अतिरिक्त दूसरा कोई नहीं दिखता। उसे सर्वत्र वह करतार दिखता है, वही गोविंद दिखता है, वही श्री कृष्ण दिखता है, वही हरि दिखता है, जो सब कुछ करने को समर्थ वाला है और सब जीवों से कराने की शक्ति वाला है। बिनु गोविंद न दिसे कोई, करन करावन करता सोई। गुरु कृपा से जो मनुष्य मन लगा करके समरन की कमाई करता है और मुंह से सदा परमात्मा का, उस हरि का, उस राम का, उस गोविंद का नाम उच्चारित करता है, वह मनुष्य कभी भी लोक या परलोक में अपने आदर्शों से नहीं गिरता। मन ही कमावे मुखी हरि हरि बोले, जो जनो इत उत कतौ ना डोले। जाके हरि तनु सो सच्चू साहू, गुरी पूरे करी दीनो बिसाहू।
जीवन पुरखी मिली अरी राया, कहीं नानक परम पद पाया। गुरु की कृपा से जिस मनुष्य के पास हरि नाम धन है, वह ऐसा साहूकार है जो सदा ही साहूकार बना रहता है। जाके हरि धन सो सच्चू साहू। पूर्ण गुरु ने परमात्मा के दरबार में उसकी जान पहचान करा दी है। हे नानक, ये गुरु कृपा से जिस मनुष्य को सर्वव्यापक सब जीवों की जिंदगी का सहारा प्रभु हरि मिल गया है, उन्होंने सर्वोच्च आत्मिक स्थान प्राप्त कर ली। जीवन पुरखों मिलिया हरि राया, कहूँ नानक परम पद पाया। गौड़ी महला पंजवा, नामो भगत के प्राण अधारू, नामो तनु नामो व्यवहारू, नाम वडाई जन शोभा पाए, करी कृपा जिसु आप दिखाए। नामो भगत के सुख अस्थानु, नाम रतु सो भगतु परवानु। भक्ति करने वाले मनुष्य के हृदय में हरि का नाम उसकी जिंदगी का सहारा है। नाम ही उसके लिए धन है और नाम ही उसके लिए वाणिज्य व्यापार है। नामो भगत के प्राण आधारू, नामो तनु नामो व्यवहारू। हे भाई, जिस मनुष्य के हृदय में हरि का नाम है, उस परमात्मा का नाम है, वह मनुष्य सर्वत्र प्रशंसा प्राप्त करता है, शोभा पाता है। पर ये हरि नाम उसे मिलता है जिसे कृपा करके हरि आप दिलाता है। नाम वडाई जन शोभा पाए, करी कृपा जिस आप ही दिखाए। भगत के हृदय में परमात्मा का नाम आत्मिक आनंद देने का सहारा है। नामो भगत के सुख स्थानु। जो मनुष्य परमात्मा के नाम रंग में रंगा हुआ है, वह भक्त है, वह परमात्मा के दरबार में आदर प्राप्त। नाम भगत के सुख स्थानु, नाम रतु सो भगतु परवानु। हरि का नामो जन को तारे, सांसी सांसी जनु नामो समारे। कहूँ नानक जिस पूरा पागो, नाम संगी ताका मनु लागू।
हरि का नाम सेवक को सहारा देता है। सेवक अपने एक एक श्वास के साथ परमात्मा का नाम अपने हृदय में संभाल कर रखता है। नानक कहे, जिस मनुष्य की किस्मत भली होती है, उसका मन हरि परमात्मा के साथ रम जाता है। गौड़ी महला पंजवा, संत प्रसादी हरि नामो त्याया, तब ते ताव तो मनो तृप्ताया। सुख विश्रामो पाया गुण गाई, श्रमो मिटिया मेरी हति बलाई। चरण कमल आराधी भगवंता, हरि सिमरते मिटी मेरी चिंता। हे भाई, जब से गुरु संत की कृपा से मैं हरि का नाम स्मरण कर रहा हूं, तब से माया के लिए दौड़ने वाला मन तृप्त हो गया है। संत प्रसादी हरि नामो ते आया, तब ते ताव तो मनो तृप्त आया। गुरु कृपा से परमात्मा के हरि के गुण गा गा कर मैंने वह आत्मिक आनंद का दाता हरि प्राप्त कर लिया। सुख विलासो पाया गुण गाई, श्रम मिटिया मेरी हति बलाई। अब माया संबंधी भाग दौड़ मिट गई है, माया तृष्णा की बला समाप्त हो गई है, मुझे हरि की प्राप्ति हो गई। हे भाई, गुरु कृपा से हरि के चरणों का ध्यान करके परमात्मा का नाम स्मरण करने से मेरी हर एक क्रिया, हर एक किस्म की चिंता मिट गई है। चरण कमल आराधी भगवंता, हरि सिमरन ते मिटी मेरी चिंता। सब तजी नाथु एक सरनी आयो, उच्च स्थानु तब सहजे पायो, दुखु दर्दु परमु पयो नसियो, करण आरु नानक मनि वसियो। हे भाई, जब मैं अनाथ सब सहारों को छोड़ करके एक परमात्मा की शरण में आ गया, तब आत्मिक स्थिरता में टिक करके मैंने वह सर्वोच्च ठिकाना प्राप्त कर लिया। हे नानक, कहे गुरु की कृपा से सृजनहार हरि मेरे मन में बस गया है।
अब मेरा हर प्रकार का दुख, दर्द, दुविधा, भय सब दूर हो गया। कौड़ी महला पंजवा, कर करी टहल रसना गुण गाऊं, चरण ठाकुर के मार्गी दाऊं। पलो समो सिमरन की बरिया, सिमरत नामो पै पारी उतरिया। नेत्र संतन का दर्शन पेखूं, प्रभु अविनाशी मन में लिखूं। गुरु कृपा से मैंने अपने, मैं अपने हाथों से गुरुमुखों की सेवा करता हूँ। जीभ से हरि के गुण गाता हूँ और पैरों से हरि के रास्ते पर चल रहा हूँ। हे मन, मनुष्य जन्म का ये सुंदर समय परमात्मा के स्मरण का समय है। परमात्मा का नाम स्मरण करते हुए संसार के अनेकों भयों से पार जाया जा सकता है। हे भाई, तू भी अपनी आँखों से गुरुमुखों का दर्शन कर। गुरुमुखों की संगति में रह करके अपने मन में अविनाशी परमात्मा के उस हरि के स्मरण का लेख लिखता रहे। नेत्र संतन का दर्शन पेखूं, प्रभ अविनाशी मन में लेखूं। सुनि कीर्तनु साध पाई जाई, जन्म मरण की त्रास मिटाई, चरण कमल ठाकुर उर तारी, दुर्लभ दे नानक निस्तारी। हे भाई, गुरु की संगति में जाकर के तू परमात्मा की गुण स्तुति के गीत गा करके और इस प्रकार जन्म मरण में डालने वाली आत्मिक मौत का भय दूर कर ले। हे नानक, परमात्मा के सुंदर चरण अपने हृदय में टिकाए रख। ये मनुष्य शरीर बड़ी कठिनाई से मिला है, इसे स्मरण द्वारा पार कर ले। चरण कमल ठाकुर उरी तारी, दुर्लभ दे नानक निस्तारी। कोड़ा महला पंजवा, कौड़ी महला पंजवा, जाको अपनी कृपा तारे, सो जनु रसना नाम उचारे। हरि बिसरत सहसा दुख व्यापे, सिमरत नामो परमो पऊ पागे। हरि कीर्तन सुने हरि कीर्तन गावे, तिस सन दुखुन निकटी नहीं आवे। जिस मनुष्य पर हरि अपनी कृपा करता है, वह मनुष्य अपनी जीभ से हरि का नाम उच्चारित करता है। हरि को भुलाने से दुनिया का संत्रास, भय दबाव डालता है, पर प्रभु का नाम स्मरण करने से, हरि नाम स्मरण करने से हर एक दुविधा दूर हो जाती है, हर एक प्रकार का भय भाग जाता है।
हरि बिसरत सहसा दुख व्यापे, सिमरत नामो हरि पर मुँह पऊ पागे। हरि कीर्तनु सुने हरि कीर्तनु गावे, तिसु जन दुखो निकट नहीं आवे। प्रभु कृपा से जो मनुष्य हरि की गुण स्तुति सुनता है, हरि की गुण स्तुति गाता है, दुख उस मनुष्य के निकट भी नहीं आता है। हरि की टहल करत जन सोहे, ताको माया अग्नि ना पोहे। मनी तनी मुखी हरि नामु दयाल, नानक तजियले अवरी जंजाल। हे भाई, हरि की सेवा करते हुए मनुष्य सुंदर जीवन वाला बन जाता है। हरि की टहल करत जन सोहे, ताको माया अग्नि ना पोहे। उस मनुष्य को माया तृष्णा की अग्नि स्पर्श नहीं कर सकती। हे नानक, दया के घर हरि का नाम जिस मनुष्य के मन मुँह में बस जाता है, उस मनुष्य ने अपने मन से माया मोह के दूसरे सब जंजाल समाप्त कर दी। हरि की टहल करत जन सोहे, ताको माया अग्नि न पोहे। मणि तनी मुखी हरि नामो दयाल, नानक तजिए ले अवरी जंजाल। गौड़ी महला पंजवा। छाड़ी सियानफ बहु चतुराई, गुरपुरे की टेक टिकाई। दुख विनसे सुख हरि गुण गाई, गुर पूरा भेटिया लिव लाई। हरि का नामो दियो गुरु मंत्रो, मिट्टे वसूरे उतरी चित। हे भाई, तू भी पूर्ण गुरु का आश्रय ले। वह ख्याल छोड़ दे कि तू बड़ा चतुर तथा बुद्धिमान है। जिस मनुष्य को पूर्ण गुरु मिल जाता है और गुरु की कृपा से जो प्रभु चरणों में सुरती जोड़ता है, हरि के गुण गा गा के उसे सुख ही सुख मिलते हैं और उसके सारे दुख दूर हो जाते हैं। गुर पूरा भेटिया लिव लाई, हरि का नामो दियो गुरु मंत्रो, मिट्टे विसरे उतरी चित्त। हे भाई, गुरु ने जिस मनुष्य को हरि का नाम मंत्र दिया है, उस मंत्र के प्रभाव से सारे दुख मिट गए हैं और उसकी चिंता उतर गई। आनंद भय गुर मिलत कृपाल, करी कृपा काटे जम जाल। कहूँ नानक गुर पूरा पाया, ताते बहुर ना व्यापे माया।
दया के स्तोत्र गुरु को मिलकर के आत्मिक खुशियाँ पैदा हो जाती हैं। गुरु कृपा करके मनुष्य के भीतर से आत्मिक मृत्यु आने वाली माया मोह के सब बंधन काट देता है। हे नानक, के जिस मनुष्य को पूर्ण गुरु मिल जाता है, उस गुरु के प्रभाव से माया द्वाब नहीं डाल सकती। कहूँ नानक गुरु पूरा पाया, ताते बोर ना व्यापे माया। गौड़ी महला पंजवा। राखी लिया गुरु पूरे आपी, मन मुख को लागो संतापू। गुरु गुरु जपी मीत हमारे, गुरु उज्जल ओवी दरबारे। गुर के चरण हृदय बसाई, दुख दुश्मन तेरी हते बलाई। है भाई, जो मनुष्य गुरु के अनुसार रहता है, पूर्ण गुरु ने आप उसे सदा काम आदि वैरियों से बचा लिया। लेकिन स्वेच्छाचारी मनुष्य को इनका दुख लगता ही है। हे मेरे मित्रों, सदा गुरु को स्मरण करो। गुरु का उपदेश याद रखने से तुम्हारे मुँह हरि के दरबार में उज्जवल होंगे, उस परमात्मा के दरबार में उज्जवल होंगे। हे भाई, तू अपने हृदय में गुरु के चरण बसाए रख। गुरु तेरे सारे दुख क्लेश नष्ट करेगा, काम आदि के वैरियों को समाप्त कर देगा, तुझ पर दबाव डालने वाली माया चुड़ैल को मार देगा। गुर के चरण, गुरु के चरण हृदय वसाई, दुख दुश्मन तेरे हते बलाई। गुर का शब्द तेरे संगी सहाई, दयाल पए सगले जियो पाई। गुरु पूरे जब कृपा करी, पंथी नानक मेरी पूरी परी। हे भाई, गुरु का शब्द ही तेरे साथ सदा निभने वाला साथी है। गुरु का शब्द हृदय में पिरो करके रखने से सारे लोग दयालु हो जाते हैं। नानक कहते हैं, जब पूर्ण गुरु ने मुझ पर कृपा की तो मेरा जीवन साधना सफल होगी। गुरी पूरे जब कृपा करी, पंथी नानक मेरी पूरी परी। गौड़ी महला पंजवा। अनेक रसा खाए जैसे ठौर, मौकी जेवरी बांधियो चोर। मृतक दे साध संग बिहुना, आवत जात जोनी दुख खीना। अनेक वस्त्र सुंदर पहिराया, ज्यों डरना खेत माही डराया।
जैसे पशु अनेकों स्वादिष्ट पदार्थ खाते हैं और चोरों की तरह माया के मोह की रस्सी से और अधिक जकड़े जाते हैं। हे भाई, जो मनुष्य सत्संगति से खाली रहता है, उसका शरीर मुड़ता है। वह मनुष्य जन्म मरण के चक्कर में पड़ा रहता है। योनियों के सुखों के कारण उसका आत्मिक जीवन अधिक अधिक कमज़ोर होता जाता है। आत्मिक रूप से मृत्यु को प्राप्त मनुष्य अनेक सुंदर कपड़े पहनता है, लेकिन गरीबों के लिए वह ऐसा होता है जैसे फ़सल में जानवरों को डराने के लिए बनावटी रक्षक खड़ा किया होता है। अनेक वस्त्र सुंदर पहिराया, ज्यों डरना खेत माही डराया। सगल शरीर आवत सब काम, निफल मान खु जपे निक नाम। कहूँ नानक जाको पैर दयाला, सात संगी मिली पजी गोपाला। दूसरे पशुओं आदि के शेर काम आ जाते हैं। यदि मनुष्य उस गोपाल का, उस हरि का नाम नहीं जपता तो इसका जगत में आना व्यर्थ है। हे नानक, कह जिन मनुष्यों पर उस गोपाल के, उस कृष्ण के ऊपर परमात्मा दयालु होता है, वे सत्संगति में मिलकर के जगत के पोषक गोविंद का भजन करते हैं, गोपाल का भजन करते हैं, गौ के पालन करने वाले श्री कृष्ण का भजन करते हैं। कहूं नानक जाको पै दयाला, साध संगी मिली पजी गोपाला। कौड़ी महला पंजवा, कली क्लेश गुर शब्द निवारे, आवन जान रखे सुख सारे, पैविन से निरपऊ हरि त्याया, साध संगी अरि के गुण गाया। चरण कवल रिद अंतरी तारे, अग्नि सागर गुरी पार उतारे। सत्संगति में पूछे हुए जिन मनुष्यों के मानसिक झगड़े और क्लेश गुरु के शब्द ने दूर कर दिए और उनके जन्म मरण के चक्र समाप्त हो गए, उन्हें सारे सुख प्राप्त हो गए। हे भाई, जिन मनुष्यों ने सत्संगति में जाकर के उस परमात्मा हरि के गुण स्थिति के गिन गाए हैं, जिन्होंने निर्भय हरि का ध्यान हृदय में किया है, उनके दुनिया वाले सारे डर दूर हो गए हैं। जिन मनुष्यों ने हरि के सुंदर चरण अपने हृदय में बसा लिए, गुरु ने उन्हें तृष्णा अग्नि के समुद्र से पार कर दिया।
पै विनसे निर्भव हरि त्याया, साध संगी हरि के गुण गाया। चरण कमल रिद अंतर तारे, अग्नि सागर गुरी पारी उतारे। बोड़त जात पूरे गुरु काडे, जन्म जन्म के टूटे काडे। कहूँ नानक तिसु गुरु बलहारी, जिसु मेटत गति भई हमारी। विकारों के समुद्र में डूबे मनुष्यों को पूर्ण गुरु ने बाहर निकाल दिया। उन्हें अनेक जन्मों से बिछड़े हुए मनुष्यों को गुरु ने परमात्मा के साथ मिला दिया। हे नानक, कहे मैं उस गुण पर बलिहार जाता हूँ जिसे मिलने से हम जीवों की ऊँची आत्मिक अवस्था बन जाती। गौड़ी महला पंजवा, साध संगी ताकी सरनी पर हूँ, मन तनु अपना आगे तरूं, अमृत नामो पीऊं मेरे भाई, सिमरी सिमरी सब तपती बुझाई। तजी अभिमानु जन्म मरनु निवारूं, अरि के दास के चरण नमस्कारूं। हे मेरे भाई, सत्संगति में रह करके उस हरि का आसरा ले, अपना तन मन उस हरि के हवाले कर दे। हे मेरे भाई, परमात्मा का आत्मिक जीवन देने वाला हरि नाम जल पी, जिसने नाम स्मरण किया है उसने स्मरण करके अपने भीतर में विकारों की सारी जलन बुझा दी। हे मेरे भाई, परमात्मा के सेवक वे चरणों पर अपना सिर रख दें, इस प्रकार अपने भीतर से अहंकार दूर कर जन्म मरण का चक्र समाप्त कर ले। अमृत नामो पीबू मेरे भाई, सिमरी सिमरी सब तपती पुजाई, तजी अभिमानु जन्म मरनु निवारू, अली के दास चरण नमस्कार। सांसी सांसी प्रभु मन ही संभाले, सो तनु संचु जो चाले नाले, तिस ही प्राप्ति जिसु मस्त की पागे, कहूँ नानक ताकी चरनी लागू। हे मेरे भाई, हर एक सांस के साथ परमात्मा को अपने भीतर संभाल कर रख।
वह नाम धन एकत्रित कर जो तेरा साथ करे। वह हरि नाम धन उस मनुष्य को ही मिलता है जिसके मस्तक पर सौभाग्य जगे। हे नानक, कहे, हे मेरे भाई, तो उस मनुष्य के चरण स्पर्श कर जिसे हरि नाम धन मिला है। तिसी प्राप्ति जिस मस्तक की पागो, कहूँ नानक ताकि चरनी लागू। गवड़ी महला पंजवा, सुक्के अरे किए खिन माए, अमृत दृष्टि संची जीवाए, काटे कसट पूरे गुरुदेव, सेवक को दीनी अपनी सेव। मिटी गई चिंत पुनि मन आशा, करी दया सतगुरु गुण तासा। आत्मिक जीवन देने वाली सृष्टि से गुरु नाम धन सींच करके जिन्हें आत्मिक जीवन देता है, उस आत्मिक जीवन के रस से शून्य हो चुके मनुष्यों को गुरु क्षण भर में हरे अर्थात आत्मिक जीवन वाले बना देता है। जिस सेवक को हरि ने अपनी सेवा भक्ति की देन दी, पूर्ण गुरु ने उसके सारे कष्ट काट दिए। गुणों के भंडार सतगुरु ने जिस मनुष्य पर कृपा की, उसके हर एक किस्म की चिंता मिट गई, उसके मन की हर एक आशा पूर्ण हो गई। मिट गई चिंत पुनि मन आशा, करी दया सतगुर गुण तासा। दुख नाठे सुख आई समाए, ढील न परी जा गुरु फरमाए। इच्छ पुनि पूरे गुरु मिले, नानक ते जन सफल फल। जब गुरु ने जिस मनुष्य पर कृपालु होने का हुक्म दिया, तनिक भी ढील नहीं हुई, उसके सारे दुख दूर हो गए, उसके भीतर सुख आकर के टिक गए। नानक, जो मनुष्य पूर्ण गुरु को मिले, उसकी हर एक किस्म की इच्छा पूर्ण हो गई, उन्हें उच्च आत्मिक गुणों के सुंदर फल मिल गए। इच्छ पुनि पूरे गुर मिले, नानक ते जन सफल फले।